हे दोस्तों नमस्कार, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel online exam mission पर। दोस्तों हम लोग यहाँ पर यूपी Gk का टेस्ट लगाएंगे और डेली टेस्ट आपका यूपी Gk का भी होता है, साथ में करंट अफेयर का होता है, तो आप लोग डेली का डेली टेस्ट लगाते चलिए। चलिए स्टार्ट करते हैं। गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग सभी को, गुड मॉर्निंग। चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर आपका पहला प्रश्न आपका दिया गया है, कह रहा आपसे यहाँ पर कि सैयद सलार व मसूद गाजी की दरगाह कहाँ स्थित है। बहुत बार ये प्रश्न आपका पूछा गया है, तो याद रखिए सैयद सलार व मसूद गाजी की जो दरगाह है वो आपके कहाँ पर है। तो जवाब यहाँ पर आपका हो जाएगा कौन सा ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा यहाँ पर बी, अर्थात बहराइच। ठीक है, कौन सी? बहराइच है। ये पॉइंट आपका याद रखिएगा। ये जो आपके संत थे ना, ये आपके महमूद गजनवी के साथ आपके भारत में आए थे। ठीक है, चलिए अगले प्रश्न को और बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सैयद सलार मेला आयोजित होता है। सैयद सलार मेला जो आपका आयोजित होता है वो आपके कहाँ पर? तो अभी आपने पढ़ा तो वही आपका जवाब भी हो जाएगा कि आपके बहराइच में होता है। ठीक है, बहराइच में। ठीक है, अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि सैनिक का प्रकाशन कहाँ से होता है। सैनिक का प्रकाशन कहाँ से होता है? तो याद रखिए सैनिक, सैनिक एक पत्र है, इसका प्रकाशन आपके आगरा से होता है। ठीक है, आगरा से होता है। और आगरा से श्री कृष्ण दत्त पालीवाल ने कह सकते हैं जून 1925 को यह प्रारंभ किया था। अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सेंट्रल हिंदू स्कूल की स्थापना कब हुई? सेंट्रल हिंदू स्कूल की स्थापना कब हुई थी? आपका सही जवाब होना चाहिए ऑप्शन राइट यहाँ पर आपका अठारह सौ अट्ठानवे। ठीक है, डे नंबर अठारह सौ अट्ठानवे ईस्वी में इसकी स्थापना आपकी की गई थी श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा। किसके द्वारा? श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा। नेक्स्ट प्रश्न आपका पूछा गया है कि सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना किसने की? तो जो अभी हमने बताया कि किसने किया था, तो श्रीमती एनी बेसेंट ने। ठीक है, प्रश्न आपका रट गया। चलिए अगला प्रश्न दिया गया है कि सेंट्रल ग्रासलैंड एवं फोडर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? सेंट्रल ग्रासलैंड एवं फोडर रिसर्च इंस्टीट्यूट कहाँ पर है? तो याद रखिए ये जो आपके है आपके झांसी में है। कहाँ पर है? झांसी में है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। और ये संस्था जो है इस क्षेत्र में गर्मियों में होने वाले जो चारा है ना, तो चारा संकट से निजात दिलाने के लिए ये आपकी काम करती है। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि centre of excellence in material science कहाँ स्थापित किया गया है? Central of excellence in material science कहाँ स्थापित किया गया है?
आपका सही ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पर सी नंबर आपके अलीगढ़ में किया गया है। ठीक है, कहाँ पर? अलीगढ़ में किया गया है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, जो आपका अलीगढ़ मुस्लिम विश्वविद्यालय है उसी में की गई है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सूरदास का जन्म किस जनपद में हुआ था? सूरदास का जन्म कहाँ हुआ था? तो आपने पढ़ा था हाई स्कूल में भी कि मथुरा जाने वाली रास्ता में रोनकदा गांव में पढ़ा था ना, तो ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा डी, मथुरा हो जाएगा। और इनका जो जन्म हुआ था वो आपका चौदह सौ अठहत्तर ईस्वी में हुआ था, ब्राह्मण कुल में हुआ था। ठीक है, और सीही नामक स्थान के पास इनका कह सकते हैं कि जन्म हुआ था। इनके गुरु का नाम पूछ लेता है तो इनके गुरु का नाम क्या हो जाएगा? तो आपके बल्लभाचार्य। ठीक है, बल्लभाचार्य। और इनकी मृत्यु पंद्रह सौ तिरासी ईस्वी में कह सकते हैं कि इनकी मृत्यु हुई थी। ठीक है, और इनकी तीन प्रमुख रचनाएं हैं, सूरदास, सूरसारावली और साहित्य लहरी। ये मेन पॉइंट आपके इनके थे। अगला प्रश्न दिया गया है कि सूर सूरजवंशी किस जनजाति की उपजाति है? सूरजवंशी। और सूरजवाजी जो सूरज वंशी जो जनजाति है वो आपकी खरवार जनजाति है। ठीक है, खरवार जनजाति है, ये खरवार खरवार जनजाति की उपजाति है। और इसके अलावा देखा जाए तो आपकी ढेर सारी आपकी यहाँ पर उपजाति होती हैं, जैसे आपकी गोंजू, मगौती, राउत, ढेरों होती हैं। ठीक है, अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सूफीवाद पर आधारित अखबार तौहीद तौहीद का प्रकाशन कहाँ से हुआ? ये देखो तौहीद कौन सा अखबार है? तौहीद है। और ये जो आपका है वो सूफीवाद पर आधारित है। इसका जो प्रकाशन होता है वो कहाँ से होता है? तो जवाब यहाँ पर आपका पचास का हो जाएगा कौन सा? तो ऑप्शन आपका बी हो जाएगा यहाँ पर मेरठ से। ठीक है, कहाँ से होता है? मेरठ से होता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, चलो इस प्रश्न आपसे यहाँ पर कह रहा है कि सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत बीपीएल परिवार को प्रतिमाह कितने किलोग्राम अनाज या कह सकते हैं खाद्यान्न मिलता है? सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत बीपीएल परिवार को प्रतिमाह कितना खाद्यान्न मिलता है? तो याद रखिएगा सात पसेरी अर्थात आपको पाँच सत्ते पैंतीस अर्थात आपका पैंतीस किलोग्राम ये खाद्यान्न दिया जाता है जो आपकी गरीबी रेखा से नीचे के हैं। ठीक है, जो एक सफ़ेद रंग का कार्ड होगा देखे होंगे गांव में, और अंत्योदय उसे बोला जाता है अंत्योदय परिवार। ठीक है, तो ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, और अगले प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है यहाँ पर, कह रहा आपसे कि सारण सिंचाई नहर निकलती है, सारण सिंचाई नहर निकलती है या आपकी गंडक से निकलती है? ऑप्शन आपका डी हो जाएगा, गंडक से निकलती है। ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, और अगले प्रश्न आपका दिया गया है कि सामाजिक वानिकी का कौन सा वृक्ष भूमि के लिए घातक सिद्ध हुआ है?
तो देख सकते हैं कि ये भूमि के लिए ये वृक्ष आपका घातक सिद्ध हुआ है और कह सकते हैं कि बहुत ज़्यादा ये पानी सोखता है। ये आपका है यूकेलिप्टस, ठीक है, यूपी यूकेलिप्टस है। और कह सकते हैं कि ये पर्यावरण का दुश्मन कहा जाता है, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ये पानी को सोख लेता है, ठीक है। इसे पारिस्थितिकी तंत्र का आतंकवादी, धरती का शूल, कई नामों से इसे जाना जाता है। अगला प्रश्न आपका दिया है कि सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? सहारनपुर घराने के संस्थापक कौन थे? आपका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन राइट आपका ए नंबर मोहम्मद जमा। कौन थे आपके? तो सहारनपुर घराने के संस्थापक सूफी संत आपके खलीफा मोहम्मद जमा थे, ठीक है। और नेक्स्ट प्रश्न को आते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा गया है कि सहयोगी कृषक योजना को पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर राज्य के कितने जिलों में चलाया जा रहा है? यहाँ पर देख सकते हैं कि पायलट प्रोजेक्ट के तहत जो आपकी सहयोगी कृषक योजना है ये जो चलाया जा रहा है आपके कितने जिलों में? तो आपके दस जिलों में। ऑप्शन आपका यहाँ पर जो आपका है बी, वो आपका हो जाएगा कौन सा? दस हो जाएगा, ठीक है। और अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान नेहरू जी ने कहाँ से करबंदी आंदोलन चलाया था? करबंदी आंदोलन जो चलाया था नेहरू जी ने, वो चलाया था आपके पाँच मार्च 1931 को, जो कि आपका गांधी इरविन समझौते के पश्चात ये कह सकते हैं चलाया गया था, ठीक है। तो यहाँ पर आपका कह सकते हैं, तो प्रश्न आपसे कह रहा है कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान नेहरू जी ने कहाँ से करबंदी आंदोलन चलाया था? करबंदी आंदोलन, तो करबंदी आंदोलन जो चलाया था वो आपके इलाहाबाद से, ठीक है, कहाँ से? इलाहाबाद से चलाया था। और कह सकते हैं कि सविनय अवज्ञा आंदोलन के दौरान जयप्रकाश नारायण और शास्त्री जी के सहयोग से नेहरू जी ने इलाहाबाद से करबंदी आंदोलन का सूत्रपात किया था। इसकी समाप्ति कब हुई थी? तो समाप्ति 5 मार्च 1931 को, जब गांधी जी और कह सकते हैं गांधी इरविन समझौता हुआ था, गांधी इरविन समझौता, उसी के साथ ये आंदोलन भी समाप्त हो गया था, ठीक है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि सलोनी स्वास्थ्य योजना किस आयु वर्ग के लोगों के लिए है? सलोनी स्वास्थ्य योजना, तो सलोनी स्वास्थ्य योजना जो आपकी है वो आपके 18 से 19, ठीक है, 18 से 19 वर्ष की आयु के जो स्कूली छात्राओं के स्वास्थ्य परीक्षण से संबंधित है। 2008 में इसे संचालित किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला, सर्वाधिक ग्रामीण जनसंख्या वाला जिला कौन सा है?
तो आपका जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा आपके कह सकते हैं व्यक्ति कहाँ पर, आपके इलाहाबाद, ये कह सकते हैं प्रयागराज। देखा जाए तो सबसे पहले आपके इलाहाबाद, फिर आजमगढ़, जौनपुर, सीतापुर, गोरखपुर, ये क्रम इनका रहता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजातियों के प्रतिशत वाला जिला, सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति अर्थात जो एसटी वाले हैं वो आपकी कहाँ पर रहते हैं? तो आपको कभी भी एग्जाम में ऐसा प्रश्न आ जाए और यूपी में है तो आपकी यूपी में सोनभद्र, ठीक है, यूपी में सोनभद्र 2011 की जनगणना के अनुसार आपकी कह सकते हैं आपके सोनभद्र जिले में आपकी सर्वाधिक आपकी पाई जाती है। उसके बाद बलिया में, फिर उसके बाद आपके बागपत में, ठीक है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि सर्वाधिक अनुसूचित जनजाति वाला जिला कौन सा है? तो देखो वही प्रश्न आपका फिर से रिपीट हुआ है और इस बार को गलती मत करिए। तो जवाब यहाँ पर आपका कौन सा हो जाएगा, यहाँ पर आपका जो ए नंबर आपका है सोनभद्र, ठीक है, सोनभद्र आपका यहाँ पर सही हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे यहाँ पर कह रहा है कि सर्वहित कारक नामक साप्ताहिक का प्रकाशन कहाँ से किया गया? ये आपकी देख सकते हैं जो आपका कौन सा है, सर्वहित कारक नामक एक साप्ताहिक पत्रिका है, इसका प्रकाशन कहाँ से किया गया है? तो यह किया गया तो ये आपके 1855 में, कब? 1855 में आगरा से किया गया था। ऑप्शन आपका डी हो जाएगा आगरा से। इसके यहाँ पर कह सकते हैं कि जो आपके शिव नारायण संपादक में सर्वाधिक कारक कह सकते हैं इसका प्रकाशन हुआ था, किसके? शिव नारायण के संपादक में, ठीक है, शिव नारायण। अगला प्रश्न है कि सर्व शिक्षा का व्यय केंद्र व राज्य का किस अनुपात में वहन करता है? जो सर्व शिक्षा अभियान है ना, उसके अंतर्गत देखा जाए तो उसमें केंद्र का कितना परसेंट है और राज्य का कितना परसेंट होता है। तो केंद्र का है आपका कितना पैंसठ और राज्य का है कितना, तो आपका पैंतीस प्रतिशत यहाँ पर कह सकते हैं कि खर्चा वहन करती है, ठीक है। अगला दिया गया है कि सरस्वती नामक पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन किसने किया? तो जवाब यहाँ पर आपका याद हो जाएगा, ऑप्शन आपका यहाँ पर बी हो जाएगा कि सन उन्नीस सौ ईस्वी में सरस्वती पत्रिका का प्रकाशन काशी से हुआ था, ठीक है, काशी से हुआ था। और यहाँ पर कह सकते हैं उन्नीस सौ तीन ईस्वी में जो आपके पंडित महावीर प्रसाद द्विवेदी जी थे तो सरस्वती का संपादक बनाया गया था, ठीक है। और अगले प्रश्न को बढ़ते हैं। प्रश्न आपसे अगला पूछा है कि सरसों का सर्वाधिक उत्पादन वाला जिला, सरसों, सरसों का सर्वाधिक उत्पादन जिला जो आपका हो जाएगा कौन सा? यहाँ पर आपका जवाब हो जाएगा आपका बी, आपका आगरा, ठीक है, आगरा है। और यहाँ पर कह सकते हैं कि प्रति हेक्टेयर देखा जाए तो आपका मथुरा होता है, लेकिन सर्वाधिक मात्रा में देखा जाए तो आपका आगरा है, ठीक है। अगला प्रश्न यहाँ पर दिया है कि सरवट नामक परगना आज किस जनपद के रूप में है? सरवट, सरवट का नाम पहली बार सुने होंगे, तो याद रखिए सरवट जो कि आपके मुजफ्फरनगर, ऑप्शन आपका यहाँ पर कौन फर्स्ट हो जाएगा, मुजफ्फरनगर, जो कि कह सकते हैं कि इतिहास और राजस्व प्रमाणों के अनुसार दिल्ली के जो बादशाह थे शाहजहां, तो शाहजहां ने सरवट नामक परगना को अपने एक सरदार सैयद मुजफ्फर खान को जागीर में दे दिया था। ठीक है, अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सरयू नहर परियोजना से उत्तर प्रदेश का कौन सा भाग लाभान्वित होता है? सरयू नहर परियोजना, और सरवी सरयू नहर परियोजना से जो आपका ये पूर्वी भाग है, कौन सा पूर्वी भाग है, ये आपका होता है। पूर्वी भाग में देखा जाए तो जैसे आपका बहराइच, श्रावस्ती, बलरामपुर, गोंडा, संत कबीर नगर, सिद्धार्थ नगर, बस्ती, गोरखपुर, है ना, और महाराजगंज जिले आदि आपकी कह सकते हैं कि इस नदी से जल ग्रहण करते हैं। ठीक है, और अगला प्रश्न दिया गया है, सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि विश्वविद्यालय कहाँ पर है? ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है और संभवतः है कि ये प्रश्न आपको एग्जाम में मिलेगा। तो सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि आपके कहाँ पर है? तो ये आपके है मेरठ में। कहाँ पर है आपके? तो ये मेरठ में है और कह सकते हैं वर्ष 2002 में उद्घाटित आपका किया गया था, ये आपका कह सकते हैं मेरठ जो आपका है। ठीक है, और अगले प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, देखिए सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय, तो ये भी आपके कहाँ पर है? तो आपके कह सकते हैं मेरठ में ही है। ठीक है, मेरठ में ही है। अगला प्रश्न आपका दिया गया है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल कृषि एवं प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय कहाँ पर है? तो क्वेश्चन आपका यहाँ पर देख लीजिए, दोनों में थोड़ा सा अंतर आपका है। सरदार वल्लभ भाई पटेल एवं कृषि एवं प्रौद्योगिकी, कृषि एवं प्रौद्योगिकी आपसे पूछा है, और कृषि एवं प्रौद्योगिकी जो आपका हो जाएगा कहाँ पर? तो ये आपके है मोदीपुर। ठीक है, कहाँ पर? मोदीपुरम, ऑप्शन आपका यहाँ पर हो जाएगा, फर्स्ट नंबर आपका हो जाएगा मोदीपुरम। ठीक है, और यहाँ पर जो मोदीपुरम है कहाँ पर? तो भैया वही क्वेश्चन हमने बताया, घुमाया फिर आया है, ये आपके मेरठ में ही है। ठीक है, मेरठ में ये घुमाया फिर आया है, बस यहाँ पर आंसर आपको डायरेक्ट नहीं दिया है। अगला है, सरकार द्वारा राज्य में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई? सरकार द्वारा राज्य में पशुपालन विभाग की स्थापना कब की गई? तो यहाँ पर याद रखिएगा कि पशुपालन की जो स्थापना की गई थी वो आपकी 1944 में की गई थी। ठीक है, 1944 में की गई थी, ये पॉइंट आपको याद रखना है। ठीक है, आपसे कह रहा है कि संभल की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? संभल की जामा मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ये पॉइंट आपको याद रखना है। इस मस्जिद का निर्माण आपके बाबर ने करवाया था। किसने करवाया था? बाबर ने करवाया था। यहाँ पर कह सकते हैं कि बाबर की मृत्यु के बाद हुमायूं ने संभल का क्षेत्र अपने भाई अस्करी को प्रदान किया और बाबर ने यहाँ एक जामा मस्जिद का निर्माण कराया था। ठीक है, तो ऑप्शन राइट आपका यहाँ पर डी हो जाएगा। अगला प्रश्न है, कि संभल उत्तर प्रदेश के किस जनपद में है? संभल उत्तर प्रदेश के किस जनपद में? तो आपके बरेली में पड़ता है, ठीक है, बरेली में पड़ता है। एक पॉइंट आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपका दिया है कि संपूर्ण साक्षरता अभियान में किस आयु वर्ग को शामिल किया गया है? संपूर्ण साक्षर और संपूर्ण साक्षर में जो आपके होते हैं वो आपके 15 से 35 वर्ष, ठीक है, 15 से 35 वर्ष की आयु के निरक्षरों के लिए आपके जिला, जिला साक्षरता समिति के माध्यम से सभी जनपदों में संचालित किया जा रहा है। जो आपका देखते हैं ना कि साक्षर अभियान में कहते हैं बूढ़े लोग पढ़ते हैं, वो आपके 15 से 35 वर्ष के जो उम्र के होते हैं वो लोग, ठीक है। अगला है संपूर्ण देश का कितना प्रतिशत चावल उत्तर प्रदेश में उत्पादित होता है? तो चावल उत्तर प्रदेश में जो उत्पादित होता है वो तेरह परसेंट आपके उत्तर प्रदेश में होता है, सिर्फ उत्तर प्रदेश में तेरह परसेंट आपका होता है। ये पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे पूछा है कि समेकित बाल विकास परियोजना का लाभ किस आयु वर्ग को नहीं है? समेकित बाल विकास परियोजना ये जो आपका है वो आपसे छः से ग्यारह, ठीक है, छः से ग्यारह ये उम्र के कह सकते हैं जो बच्चे हैं उनके लिए आपका नहीं है। ये जो आपका है कह सकते हैं कि छः माह से छः वर्ष आयु तक के बच्चों को, ठीक है, और जो आपके बीस से पैंतालीस वर्ष की आयु की गर्भवती एवं धात्री महिलाओं को, और साथ में यहाँ पर 11 से 18 वर्ष की आयु की किशोरी बालिकाओं को ये कह सकते हैं कि इस परियोजना का लाभ मिलता है, ठीक है। तो इस प्रकार से वो तीनों पॉइंट सही हैं, लेकिन यहाँ पर जो आपका बी है वो आपका यहाँ पर गलत हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न आपसे दिया है कि समेकित बाल विकास परियोजना उत्तर प्रदेश में कब से प्रारंभ की गई? तो आपसे 1975 में प्रारंभ किया गया था। अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है, कह रहा आपसे समुद्रगुप्त के सामरिक विजयों का वर्णन करने वाला प्रशस्ति काव्य कहाँ स्थित है? जो समुद्रगुप्त के आ, कह सकते हैं कि विजयों का वर्णन करता है तो वो जो आ, कह सकते हैं स्तंभ है वो आपकी कहाँ पर? तो आपके प्रयाग में है, ठीक है, प्रयाग में है। और अगला प्रश्न आपसे पूछा गया है कि सबला योजना के तहत किस आयु वर्ग की बालिकाओं को शामिल किया गया है? सबला आयु की तो अभी हमने बताया ग्यारह से अठारह, ठीक है, ग्यारह से अठारह वर्ष की आयु की किशोरियों को इसमें से शामिल किया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपका है कि सन 2001 और 2011 की अवधि में उत्तर प्रदेश की दस की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही है? दस की जनसंख्या वृद्धि दर कितनी रही है? तो याद रखिएगा ये आपकी रही है आपका ऑप्शन बी बीस दशमलव नौ जीरो नौ प्रतिशत, ठीक है, बीस दशमलव जीरो नौ प्रतिशत ऑप्शन आपका यहाँ पर बी सही हो जाएगा। तो ये रहे आपके यूपी Gk के प्रश्न, काफ़ी अच्छे प्रश्न आपके हैं, ठीक है। और यहाँ पर देखो अब वो राष्ट्रीय पशु, राष्ट्रीय चिड़िया, राष्ट्रीय गीत ये तो पूछा नहीं जाता है, पूछा इसी प्रकार से अब जाता है जिस प्रकार से हमने यहाँ पर टेस्ट में आपको यहाँ पर प्रश्न आपने लगाया है, ठीक है। तो आज की वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नए वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।